जय हिंद दोस्तों, वंदे मातरम। गॉडफादर, जिसमें कि Salman Khan ने कैमियो रोल किया है। कैमियो रोल करने के लिए कहा जा रहा है कि भाई उन्होंने कोई पैसे भी नहीं लिए। ऑब्वियसली बात है, पैसे लेना बनता भी नहीं था, क्योंकि जिस तरह से इस समय हालात बनते जा रहे हैं, Salman Khan को भी ज़रूरत है कि उनकी एक पैन इंडिया इमेज बने, जो कि इस समय Chiranjeevi की है। लेकिन Chiranjeevi को भी यहाँ पर ज़्यादा खुश होने की ज़रूरत इसलिए नहीं है क्योंकि उनकी जो लास्ट मूवी रिलीज़ हुई थी वो थी आचार्य। आचार्य मूवी ने 50 करोड़ रुपए की बम्पर ओपनिंग करी थी पहले ही दिन, और उसके बाद भी वो मूवी अपनी लागत नहीं निकाल पाई थी, जो कि 200 करोड़ से भी कम थी। तो आप इसी से अंदाज़ा लगा सकते हैं कि आज की डेट में पहले दूसरे दिन का जो कलेक्शन है वो बहुत ज़्यादा मायने रखता नहीं, क्योंकि आपकी माउथ पब्लिसिटी कैसी हो रही है, आपका कंटेंट कैसा है। मतलब सिर्फ एक तरफ के लोगों की बात नहीं कर रहा हूँ, ऑल ओवर द इंडिया अभी जो ट्रेंड चल रहा है वो यही है कि हर कोई सिर्फ कंटेंट देखना चाहता है, और वो भी अच्छा। अगर अच्छा कंटेंट नहीं है तो फिर आपकी फेस वैल्यू भी कोई मायने नहीं रखती। ऐसा ही कुछ हो रहा है यहाँ पर गॉडफादर के साथ भी। गॉडफादर जो कि लूसीफर का ऑफिशियल रीमेक भी कही जा सकती है, इसमें मोहनलाल की जगह पर है Chiranjeevi और Salman Khan का इसमें छोटा सा कैमियो भी देखने के लिए मिल रहा है। लेकिन इस कैमियो की अगर हम बात करें तो ये कैमियो काफ़ी, मतलब ये कहना चाहिए कि ऐसा है कि सलमान, मतलब साफ तौर पर दिख रहा है कि भाई Salman Khan से काम कराना था तो ज़बरदस्ती करा लिया, और अब वैसा ही कुछ कलेक्शन भी निकल कर सामने आ रहा है। और कलेक्शन भी ये बताने के लिए काफ़ी है कि इस समय जो हालात बॉक्स ऑफिस पर बने हुए हैं वो काफ़ी ज़्यादा ऐसे हैं जो कि आपको डरा सकते हैं, क्योंकि गॉडफादर का कलेक्शन भी बिल्कुल मामूली से निकल के आया है इन दोनों बड़े स्टार्स के स्टारडम के साथ। मेगा स्टार Chiranjeevi की फिल्म गॉडफादर ने सिनेमाघरों में दस्तक दे दी। हाल ही में इस फिल्म का ट्रेलर रिलीज किया गया था, जिसमें Chiranjeevi के साथ सलमान को देखकर फैंस काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हो गए थे। ट्रेलर देखने के बाद लोगों को इस फिल्म का बेसब्री से इंतजार था। हालांकि फिल्म के पहले ही दिन की ओपनिंग कोई खास नहीं रही। Salman Khan के कैमियो के बाद भी ये फिल्म बम्पर ओपनिंग करने में नाकाम रही। फिल्म के पहले दिन के आंकड़े सामने आ चुके हैं। शुरुआती आंकड़ों के मुताबिक फिल्म ने पहले दिन करीब 18 करोड़ रुपए का ही बिजनेस किया है। Chiranjeevi और सलमान जैसे सितारों के बाद भी फिल्म की यही कमाई उम्मीद से कम है। हालांकि फिल्म की कम कमाई के पीछे इसका कारण नागार्जुन की फिल्म द गोस्ट से टक्कर को भी बताया जा रहा है। बता दें कि इससे पहले Chiranjeevi की फिल्म आचार्य ने बॉक्स ऑफिस पर पहले दिन करीब 50 करोड़ का बिजनेस किया था, लेकिन उसके बाद ये फ्लॉप हो गई थी। इस फिल्म ने हिंदी पट्टी में भी पहले दिन काफ़ी कम कमाई करी। सुपरस्टार Salman Khan भी हिंदी दर्शकों को सिनेमाघरों तक खींचने में नाकाम ही साबित हुए। शुरुआती आंकड़ों की माने तो हिंदी बेल्ट में यह फिल्म महज 80 लाख रुपए का ही कारोबार कर पाई है, जो कि उम्मीद के मुताबिक बहुत कम है। और सीधी सी बात है, Salman Khan के स्टारडम को देखते हुए ये कहा जाएगा कि भाई ये तो कुछ भी नहीं है। वर्क फ्रंट की बात करें तो इससे पहले Chiranjeevi फिल्म आचार्य में नजर आए थे। इसमें मेगास्टार के साथ उनके बेटे रामचरण की भी अहम भूमिका थी। हालांकि बॉक्स ऑफिस पर फिल्म सफल नहीं हो सकी थी। वहीं उनके अपकमिंग प्रोजेक्ट की बात करें तो Chiranjeevi इसके बाद फिल्म शंकर दादा में नजर आने वाले हैं। इसमें उनके साथ नयनतारा भी अहम रोल में दिखेंगी। तो सीधी सी बात है भाई, इस मूवी ने जो कोई प्रदर्शन की उम्मीदें जगाई थी वो सभी उम्मीदों को तोड़ दिया है, और तोड़ते हुए क्लियर कर दिया है कि भैया कंटेंट ठीक है। और वैसे भी इस मूवी को ल्यूसिफर की सस्ती कॉपी बताया जा रहा है, तो उसमें भी ये चीज़ समझने वाली होगी कि भाई आखिर इस मूवी को जो प्रदर्शन की बातें लगातार चल रही हैं वो क्यों किसी को भी सेटिस्फाई नहीं कर पाएंगी, क्योंकि बातें कुछ और चल रही थी और कलेक्शन जो निकल कर सामने आया वो कुछ और ही। आप लोगों का इस बारे में क्या कहना है comment करके ज़रूर बताएं। मेरे इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। जय हिंद, जय भारत।